जब भी हम सादे खाने की बात करते हैं तो या दाल चावल की बात करते हैं या तो फिर दाल रोटी की बात करते हैं। दाल तो आपने बहुत तरीके से खाए होंगे, लेकिन आज का दाल बहुत ही स्पेशल है, बहुत ख़ास है। अगर आप इस तरीके से एक बार अरहर की दाल बना लेंगे तो आप बार-बार इस तरीके से ही बनाना चाहेंगे, क्योंकि आज का दाल होने वाला है बहुत ही टेस्टी वाला और बहुत ही सिंपल और झटपट बनने वाला। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अरहर की दाल बनाने के लिए मैंने लिया है लहसुन की कलियाँ, और लहसुन के कलियाँ को हम बहुत ही बारीकी से चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे जो भी सब्ज़ी हमें लेना है, सभी सब्ज़ी को, जैसे कि टमाटर, प्याज, सभी सब्ज़ी को बहुत ही बारीकी से काटना होगा, तभी जाके इसका स्वाद आएगा। तो मैंने प्याज को भी बहुत ही बारीकी से काट लिया है। अभी टमाटर को काट रही हूँ, टमाटर को भी इस तरीके से बहुत ही बारीकी से काटना होगा। और एक हरी मिर्ची को मैंने बीच में से कट लगा लिया है। तो दाल बनाने के लिए देखिए मैंने क्या क्या लिया है, लहसुन, टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची। और अब हम लेंगे अरहर की दाल। तो यहाँ पे मैंने एक कप भर के अरहर की दाल लिया है, मतलब इसका मेज़रमेंट है एक कप। अभी इस दाल को बहुत ही अच्छे से यानी कि दो तीन पानी चेंज कर कर के धोना है, क्योंकि इसमें बहुत सी मिट्टी, बहुत सी पॉलिश पाउडर वगैरह लगी हुई रहती है, जिसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए इसको दो तीन पानी चेंज कर कर के अच्छे से धो लेंगे। तो दाल को मैंने धो लिया है और दाल को धोने के बाद देखिए ये कुछ इस तरह से है। और अरहर की दाल को कभी भी फुला के यानी कि भिंगा के बनाना नहीं चाहिए। बाकी जो दाल होता है उसको भिंगा के यानी कि फुला के बनाते हैं, बट अरहर की जो दाल है इसको कभी भी भिगा के यानी कि फुला के नहीं बनाना चाहिए। तो चलिए अभी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है कुकर, और कुकर में मैंने एक चम्मच भर के देसी घी डाल दिया है। आप चाहें तो रिफाइन ऑयल भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने एक छोटी इलायची को तोड़ के डाला है, आप चाहे तो मोटी इलायची भी डाल सकते हैं। और फिर उसके बाद हम ऐड करेंगे दो लौंग, यानी कि जो खड़ा मसाला है उसको हम इस तरीके से ऐड कर देंगे। अब चार काली मिर्च मैंने ऐड कर दिया है। अब कटी हुई जो प्याज है उसको मैंने ऐड कर दिया है। अभी कटी हुई टमाटर को भी मैं ऐड कर दी हूँ। अभी इसके बाद जो पाउडर मसाला है एक एक करके पाउडर मसाला मैं डालती जाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड किया है। अभी थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अभी थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड कर देंगे ताकि इसका स्वाद बहुत ही अच्छे से आए। और कलर के लिए हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ताकि एक बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाए। अब धुली हुई जो अरहर की दाल है उसको हम ऐड कर देंगे। और अभी तक मैंने गैस को ऑन नहीं किया है। तो इस तरीके से दाल को ऐड करने के बाद दाल को इन सभी चीज़ों के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लें। तो इस तरीके से दाल को पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे कि ये चल क्या रहा है, मैं कर क्या रही हूँ। तो इस तरीके से अगर दाल आप बनाते हैं ना, बहुत टेस्टी बनता है, दाल बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। और मैं बहुत से लोगों को देखी हूँ दाल को टेस्टी बनाने के चक्कर में टमाटर प्याज को पहले बहुत ही अच्छे से भून लेते हैं, उसके बाद दाल बनाते हैं, लेकिन ऐसा दाल टेस्टी नहीं बनता है। एक बार मेरे कहने पे इस तरीके से दाल बना के देखें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो लहसुन का कलिया और हरी मिर्ची को मैंने काट कर रखा था, इसको मैं बाद में ऐड करूँगी। तो देखिए दाल को मैंने सभी चीज़ों के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। तो देखिए एक कप दाल के लिए मैंने चार कप पानी यहाँ पे ऐड किया है। आपको अगर गाढ़ी दाल खाना है तो आप कम पानी ऐड करें, अगर पतली दाल खाना है तो आप ज़्यादा पानी ऐड करें। तो दाल में पानी आप अपने हिसाब से ऐड करें, आपको किस तरीके का दाल खाना है उसी हिसाब से आप पानी को ऐड करें। और कुकर का ढक्कन लगा के मैं दाल को बनने के लिए रख दूंगी। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि उल्टा ढक्कन कौन लगाता है, तो मैं यहाँ पे उल्टा ढक्कन नहीं लगा रही हूँ। थोड़ा सा हाथ में तेल लगा के इस तरीके से मैं चिकनाहट कर दूंगी, जहाँ पे सीटी सीटी साइड, रबर साइड में इस तरीके से चिकनाहट कर देना है ताकि कुकर हमारा गंदा ना हो। तो आपके पास तेल घी जो भी है आप इस तरीके से हाथ में लगा के चारों तरफ रबर साइड सीटी साइड लगा दें ताकि दाल उभर के ना आए और गैस स्टोव कुकर हमारा गंदा ना हो। तो ज़रूर से इस टिप को फॉलो करना। बस मैंने ढक्कन लगा दिया है, अब गैस में चढ़ा दूंगी और दो सीटी लगा दूंगी। दो सीटी लगाने के बाद कुकर का जो स्टीम है उसको मैंने रिलीज़ कर लिया है और आप देख ही सकते हैं कुकर हमारा थोड़ा सा भी गंदा नहीं हुआ है और ढक्कन मैंने खोल दिया है। वाह, बहुत ही अच्छे से खुशबू आ रहा है और दाल देखिए एकदम से परफेक्ट बना है, ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली, एकदम से जैसा कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए था सेम ऐसा बना है। और इसका दाना आप देख सकते हैं एकदम से अलग-अलग है, तो ऐसा ही चाहिए। तो देखिए थोड़ा सा मैं दबा के दिखा रही हूँ, ये गल चुका है। थोड़ा सा इस तरीके से आप प्रेस करें तो ये एकदम से अच्छे से मुलायम हो जाए, यानी कि दाल अच्छे से गल चुका है। अभी इस दाल में हम बहुत ही बढ़िया तरीके से तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच के करीबन देसी घी। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन देसी घी लेने से इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है, तो इसीलिए मैंने देसी घी लिया है। और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे और जैसे ही जीरा चटक जाएगा तो दो सूखी हुई लाल मिर्च ऐड कर देंगे। और लाल मिर्च जब कलर छोड़ना स्टार्ट कर देगा उसके बाद में कटी हुई जो लहसुन है ना, लहसुन को मैंने ऐड कर दिया है। और लहसुन को ऐड करने के बाद लहसुन को ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि लहसुन को अगर ज़्यादा फ्राई करते हैं, ज़्यादा पकाते हैं तो ये कड़वाहट छोड़ छोड़ने लगता है, तो इसीलिए लहसुन को थोड़ा ही हम फ्राई करेंगे। और उसके बाद मैंने ऐड किया है हरी मिर्ची, और हरी मिर्ची को डालने के बाद इस तरीके से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद हम डालेंगे हींग। जी हाँ, हींग डालना तो बहुत ज़रूरी है, हींग के बिना दाल तो बनता ही नहीं है, तो इसीलिए हींग मैंने थोड़ा सा ऐड कर दिया है।
और हींग डालने के बाद कटी हुई हरा धनिया हम ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसको स्किप बिल्कुल भी मत करें क्योंकि हरा धनिया से इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। तो हरा धनिया जब तड़के में डालते हैं ना तो इसका स्वाद बिल्कुल चेंज हो जाता है, यूनिक सा टेस्ट आ जाता है। तो ज़रूर इसको डालें, स्किप ना करें। तड़का तैयार हो चुका है, अब दाल में ऐड कर देते हैं। और जैसे ही हम तड़के को दाल में ऐड कर देते हैं तो दाल का जो टेस्ट है ना वो बहुत ही हाई लेवल तक पहुंच जाता है। तड़के में जीरा, लहसुन, हरा धनिया, हरी मिर्ची, हींग डाले थे ना, सभी चीज़ों का फ्लेवर जो भी है ना वो दाल के अंदर समा जाता है और दाल बहुत ही टेस्टी और स्पेशल बन जाता है। अब ऊपर से कटी हुई हरा धनिया मैंने ऐड कर दिया है और बस ये हमारा तड़का वाला स्पेशल दाल बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए फटाफट से इसको सर्व कर लेते हैं। और दाल को सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे गर्मा गर्म राइस बनाए हैं। तो राइस को हम प्लेट में डाल देते हैं। और यहाँ पे मैं प्लेन राइस बनाई हूँ क्योंकि प्लेन राइस के साथ ये दाल बहुत ही टेस्टी लगता है। प्लेन राइस के साथ इस दाल को खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। और अरहर की दाल ना बहुत ही टेस्टी होता है, इसका एक अलग टेस्ट होता है। और देखिए फ्रेंड्स, दाल एकदम से खिला खिला बना है, इसका एक एक दाना अलग है। तो इसीलिए मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि दाल, अरहर की दाल को कभी भी भिगा के फुला के बनाना नहीं चाहिए, बस इसलिए। और हरी मिर्ची और बस प्याज का स्लाइस से मैंने इस तरीके से प्लेट को सजाया है, जिससे कि प्लेट बहुत ही डिलीशियस लग रहा है, एकदम से ढाबा स्टाइल लग रहा है। और ये दाल बहुत ही टेस्टी लगता है। काश मैं आप सबको खिला पाती। ज़रूर से ट्राई करना और घर में बनाना और इसको एंजॉय करना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो बस इतना ही। होपफुली आप सबको वीडियो पसंद आया है। अगर आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो में न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.